आज स्री राम जन्व भुमी मंदर को समर्पीत छे विशेस समारक डाग टिकट जारी किये हैं विश्व के अलग-अलग देशों में प्रभू स्री राम से जुड़े जो डाग टिकट पहले जारी हुए हैं आज उनका एक आल्बम भी रिलीज हुआ है आज स्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा अभियान से जुड़े एक और अध्वुत कारकम से जुड़ने का मुझे सवभागी मिला है आज स्री राम जन्व भुमी मंदर को समर्पीत छे विशेस समारक डाग टिकट जारी किये हैं विश्व के अलग-अलग देशों में प्रभूसरी राम से जुड़े जो डाग टिकट पहले जारी हुए है आज उनका एक आलबम भी रिलीज हुआ है मैं देश विदेश के सभी राम भक्तों को सभी देश वास्यों को बहुत बधाई देता हूँ साथियों पोस्टल स्टैम का एक कार्य हम सभी जानते हैं उन्हें लिफावे पर लगाना उनकी मदद से अपने पत्र और संदेश या जरूरी कागज भेजना लेकिन पोस्टल स्टैम एक और महत्वकुन भूमी का निभाते हैं पोस्टल स्टैम विचारों इतिहास और एतिहासिक अवसरों को अगली पीडी तक पहुंचाने का एक माध्यम भी होते हैं जब आप किसी डाक टिकेट को जारी करते हैं और जब कोई इसे किसी को भेजता है तो वह सिर्फ पत्र या सामा नहीं भेजता वो सहद रुप से इतिहास के किसी आउंस को भी किसी दूसरे तक महुचा देता है ये टिकेट सिर्फ कागज का टुकड़ा नहीं है ये टिकेट सिर्फ कोई आर्ट वर्क नहीं है ये इतिहास की किताबों कलाकृतियों के रूपों और एतियासिक थलों का सबसे छोटा रूप भी होते हैं हम ये भी कह सकते हैं कि एक प्रकार से बड़े बड़े ग्रंत का बड़ी बड़ी सोच का एक मिनियेचर फर्म होता है आज जो ये स्मारक डाक टिकेट जारी किये गए हैं उनसे हमारी युवा पिड़ी को भी बहुत कोछ जानने सिखने को मिलेगा मैं अभी देख रहा था किन टिकटों में राम मंदिर का भव्य चित्रा है कलात्मक अभिव्यक्ति के जरिये राम भक्ति की भावना है और मंगल भवन अमंगल हारी इस लोग प्रिये चौपाई के माध्यम से राश के मंगल की कामना है इनमें सूर्य महुश्री राम के प्रतीक सूर्य की छवी है जो देश में नए प्रकास का संदेश भी देता है इनमें पुन्य नदिर सर्यू का चित्र भी है जो राम के आशिरवात से देश को सदेव गतिबान रहने का संकेत करती है मंदिर के आंत्रिक वास्तु के संदेश को बड़ी बारी की से इन डाग टिकिटो पर प्रिंट किया गया है मुझे बताया गया है कि एक प्रकार से पंच तत्व की हमारी जो फिलोसॉफी है इसका एक मिनियेचर रूप प्रभु राम के माध्यम से दर्शाया गया है इस काम में डाग विभाग को राम जन्ब भुमी तिर्तक्षेत्र ट्रस के साथ साथ संतों का भी मार्दर्शन मिला है मैं उन संतों को भी इस योगदान के लिए प्रनाम करता हूँ साथियों भगवान स्री राम माता सीता और रामायन की बाते समय, समाज, जाती, धर्म और छेत्र की सिमाओं से परे हर एक व्यक्ति से जुड़ी है सबसे मुश्किल कालखण में भी त्याग, एकता और साहस दिखाने वाली रामायन अनेक मुश्किलों में भी प्रेम की जीत सिखाने वाली रामायन पूरी मानवता को खुद से जोड़ती है यही कारण है कि रामायन पूरे विश्व में आकर्शन का केंद्र रही है दुनिया के विविन देशों, विविन संस्कृतियों में रामायन को लेकर एक उत्सा रहा है आज जिन पुस्तकों का लोकारपन हो रहा है, वो इनी भावनाओं का प्रतिवीम है कि कैसे पूरे विश्व में भगवान राम, माता सीता और रामायन को बहुत गवरव से देखा जाता है आज की पीडी के युवाओं के लिए ये देखना बहुत रुचिकर होगा कि कैसे विविन देश, स्री राम पर आधारिक, पोस्टल स्टैंप्स जाली करते रहे हैं आमेरिका, आस्टेलिया, कंबोडिया, कनड़ा, चेक रिपब्लिक, फीजी, इंडोनेशिया, स्रिलंका, न्यूजिलेंड, थाइलेंड, गयाना, सिंगापूर ऐसे कितने ही देशों ने, बगवान राम के जीवन प्रसंगों पर, बहुत सम्मान के साथ, आत्मियता के साथ, पोस्टल स्टैंप्स जाली किये हैं राम किस तरह भारत से बहार भी उतने ही महान आदर्ष हैं, विश्व की तमाम सब्विताओं पर, प्रभु राम का कितना गहरा प्रभाव रहा है रामायन का कितना गहरा प्रभाव रहा है, और आदूनिक समय में भी अनेक राश्टों ने किस तरह उनके चरित्र की सरहना की है ये अल्बम इन सब जानकारियों के साथ प्रभु स्री राम और माता जानकी की लिला कथाओं की एक संक्षिप्त सैर भी कराएगी एक तरह से महर्शी वालमी की का वो आवान आज भी अमर है, जिसमें उन्होंने कहा था यावज स्थास्यन्ती गिरया सरीतस्चे महितले तावत रामायन का था लोकेशू प्रचरिश्यती अर्थाप जब तक पुत्वी पर परवत है नदिया है तब तक रामायन की कथा श्री राम का व्यक्तित्व लोक समों में प्रचारिद होता रहेगा एक बार फिर आप सभी को सभी दे समाच्यों को इन विशेश मारक्स पोस्टल स्टैम के लिए बहुत बहुत बधाई धन्यवाद राम राम